हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 दिसंबर 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन आपके लिए मैप बेस्ड क्वेश्चन है। हमने कल पढ़ा था माली के बारे में। आपको मेंशन करना कि माली जो है किस कॉन्टिनेंट के अंदर कंट्री है, इसकी कैपिटल सिटी क्या है, और माली की जो नेबरिंग कंट्री है या किन किन कंट्री से बाउंड्री शेयर करती है, वो आपको नीचे कमेंट करना है। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे जो एक न्यूज़ है वो है army operation in Nagaland goes awry करके दिया गया, 15 सिविलियन डेड। ये एक बेसिकली नागालैंड के अंदर एक इवेंट हुआ जिसके अंदर आर्मी के पास एक इनपुट आया कि इंसर्जेंसी हो सकती है, लेकिन वो इनपुट जो है वो करेक्ट नहीं था। इसकी वजह से मिस्टेकली छः लोग, क्योंकि फायर के फायरिंग हुई आर्मी की तरफ से और जो है छः लोगों की उसमें डेथ होगी। इनके अलावा नाइन मोर जो है इसके अंदर डेड, नौ लोगों की और डेथ हुई और इसके अलावा एक सोल्जर भी इसके अंदर जो है वो शहीद हो गया है। रिटेलिएट वायलेंस, यानी इसके बाद इस पूरे रीजन के अंदर वायलेंस देखने को मिली और उसका इम्पैक्ट जो है डेफिनेटली नागालैंड माना जाता है one of the sensitive state of India. क्यों, उसके बारे में पढ़ेंगे पेज नंबर, जब हम एडिटोरियल के बाद जाएंगे पेज नंबर से एट या नाइन पेज होगा उसके ऊपर। तो यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा समझते हैं कि बेसिकली ये इशू है क्या। यहाँ पर देखो नागालैंड के बारे में दिखाया गया है, मोन डिस्ट्रिक्ट है, ओटिंग विलेज है, एक जगह है वहाँ पर। वहाँ पर अब यहाँ पर ये जो फोटोग्राफ आपको दिखाई दे रहे हैं, ये फोटोग्राफ बेसिकली सिक्योरिटी पर्सनल के जो व्हीकल्स हैं उनको भीड़ जो आग लगा रही है, क्यों लगा रही है उसके बारे में हमने पढ़ा कि एक इनकरेक्ट इनपुट की वजह से ये इवेंट पूरा का पूरा देखने को मिला और उसके बाद पूरा इशू जो है काफ़ी ज़्यादा वायलेंट वहाँ पर देखने को मिला। हालांकि इसके बाद गवर्नमेंट ने वहाँ पर सीआरपीसी के सेक्शन वन फोर फोर को इम्पोज किया इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर। इनके अलावा हाई लेवल के इन्वेस्टिगेशन को लेकर कमिटमेंट किया गया कि हम लोग हाई लेवल की इन्वेस्टिगेशन इस पूरे रीजन के अंदर करेंगे। लेकिन इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से बोल सकते हैं कि इनपुट को लेकर, एक्यूरेसी को लेकर एक डिबेट शुरू होगी कि क्या जो इनपुट आते हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के पास उसमें एक्यूरेसी को किस तरीके से और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं ताकि इस तरह की कॉजुअलिटीज़ ना हो और उस उन स्टेटों में तो बिल्कुल ना हो जो कि काफ़ी सेंसिटिव है, राइट। इनके अलावा इसके बाद क्योंकि फिर जैसे ही सिविलियंस की डेथ हुई तो काफ़ी लोग वहाँ पर प्रोटेस्ट करने लगे। इवन जो सिक्योरिटी पर्सनल्स के जो कैंप्स हैं, खासकर असम राइफल्स के, उस पर अटैक किया गया, वेंडलाइज करने की कोशिश करेगी और फिर बाद में सीआरपीसी सेक्शन लगाया गया। इसके बाद यहाँ पर प्रॉपरली इंक्वायरी हो, इंक्वायरी को लेकर जो है वो काम चल रहा है कि इंक्वायरी की जाएगी। यहाँ पर ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन लोगों का ये मानना है कि जो दो लोग मिस्ड है उनकी भी पॉसिबिलिटी की डेथ हो, हो, हो चुकी है। हालांकि स्टेट गवर्नमेंट ने वहाँ पर mobile internet, data services particular district के अंदर जो है वो बंद कर दिया ताकि आने वाले मतलब एक तरीके से भीड़ को कंट्रोल करने के लिए या इस तरह के मैसेज को जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रभावित कर सकते हैं स्टेट के लॉ एंड ऑर्डर को, उस कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक ना हो। इस, इन सब केसेस के अंदर स्टेट गवर्नमेंट का डिसीजन है नागालैंड के बारे में। नागालैंड के बारे में स्पेसिफिक पढ़ेंगे आज हम लोग, थोड़ा सा पेज नंबर नाइन या टेन पे जिस पे भी ये मेंशन होगा, सॉरी पेज नंबर एट पर आपको मिलेगा, नाइन या टेन पर नहीं, पेज नंबर एट पर आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा छोटी छोटी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। छोटी छोटी न्यूज़ का मतलब क्या, दिल्ली के अंदर एक केस रिपोर्ट किया गया है, देश में नंबर ऑफ ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसेस इंक्रीज हुए हैं, चाहे वो जयपुर में कल नौ केसेज आए हैं। तो इस तरीके से रिपोर्टिंग है, ये जस्ट एक इन्फॉर्मेशन और अवेयरनेस के लिए होती है। एग्जाम में डायरेक्टली नहीं आएगा कि जयपुर में कितने केस आए, उस तरह का कोई चीज़ें नहीं आएगी। इनके अलावा हमने ये पढ़ा था कि साइक्लोन जो जवाद है, इसके बारे में हम लगातार कवर कर रहे हैं कि साइक्लोन जवाद काफ़ी इम्पोर्टेंट है और काफ़ी न्यूज़ में है। और भारत के जो स्टेट हैं जिसमें आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल, इन स्टेट में वैसे भी साइक्लोन का सबसे ज़्यादा असर पड़ता है क्योंकि बे ऑफ बंगाल में इंक्रीज हुई फ्रिक्वेंसी होती है। और हालांकि पिछले कई सालों में ये भी माना गया कि साइक्लोन के पैटर्न में भी चेंज हुआ है और अरेबियन सी में भी काफ़ी ज़्यादा साइक्लोन जो है वो देखने को मिलते हैं। जवाद साइक्लोन के बारे में हमने पढ़ा था कि इन एरियाज़ के अंदर क्योंकि कोस्टल डिस्ट्रिक्ट सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है जब साइक्लोन आता है। साइक्लोन के लिए कंडीशंस होती है कि इतने डिग्री, लगभग 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए, राइट। इस तरीके से कंडीशन होती है, एनसीईआरटी के अंदर भी मेंशन की गई है। और नेमिंग के लिए एक प्रॉपर पैटर्न है, यानी एक रीजनल कंट्रीज़ का ग्रुप है जो डिसाइड करता है कि इस पर्टिकुलर साइक्लोन को क्या नाम देना चाहिए ताकि आइडेंटिफिकेशन किया जा सके प्रॉपरली। और इन नेम्स का बेनिफिट ये होता है कि अगर कोई ऐसा मेजर लेना, जैसे अगर हम देखें कोई डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर टीम को, अथॉरिटी को या एनडीआरएफ को, स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई फंक्शन करना, तो वो आइडेंटिफाई करना बहुत आसान हो जाता है बहुत सारे, क्योंकि साइक्लोन हमें देखने को मिलते हैं, राइट। देखिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए, जवाद के बारे में जब हम पढ़ते हैं साइक्लोन जवाद, मैंने नेमिंग के बारे में बताया कि नेमिंग का एक पैटर्न होता है। जवाद साइक्लोन का नेम जो है किस कंट्री ने दिया है, ये आपको नीचे कमेंट करना है। सेकंड क्वेश्चन के रूप में आप लोगों से क्वेश्चन है। इसके बाद सीधा जाइए पेज नंबर छः एडिटोरियल पार्ट पर। देखिए एडिटोरियल पार्ट में दोनों के दोनों जो मेन एडिटोरियल है वो एडिटोरियल बात कर रहे हैं वैक्सीन को लेकर, ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर, यानी कोविड नाइन्टीन को लेकर एक एडिटोरियल है, इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड एक छोटा सा ब्रीफ आर्टिकल है, वो है बूस्टर शॉट करके, और यहाँ पर उसके राइट हैंड साइड जो है Omicron response is not making sense, जो ओमिक्रॉन को लेकर एक रिस्पॉन्स है वो कोई सेंस नहीं बना रहा, इसको लेकर एक आर्टिकल है। इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। बूस्टर शॉट का मतलब क्या है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का जो प्रोसीजर चल रहा है उसमें दो डोज की वैक्सीनेशन को कंप्लीट वैक्सीनेशन जो है बोला जाता है, लेकिन उन सब के अलावा एफिकेसी को बढ़ाने के लिए बूस्टर डोज या थर्ड डोज की क्या रिक्वायरमेंट है, उन सब की डिबेट को लेकर ये पूरा एडिटोरियल कंक्लूसिव वे में जो है डिस्कशन करता है। सबसे पहले मेंशन किया गया कि availability, coverage and scientific evidence should decide approval of booster dose. सरकार की तरफ से भी या जितने भी मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जो डिसाइड करते हैं, मेडिकल बॉडीज़ है जो ये डिसाइड करती है कि वैक्सीनेशन को लेकर बूस्टर डोज को लागू करना है कि नहीं करना है, वो ये बोल रहे हैं कि अवेलेबिलिटी, हमारे पास कितनी वैक्सीन अवेलेबल है, कवरेज और साइंटिफिक एविडेंस क्या है इस तरह की जो अप्रूवल के, उसके बाद ये डिसीजन लिया जाएगा। 22 नवंबर को डायरेक्टर जनरल जो, जो थे, जो हैं Indian Council of Medical Research के, उन्होंने कहा कि इस कोई साइंटिफिक एडवाइज़र नहीं है कि हम लोग बूस्टर डोज को फुली वैक्सीनेटेड लोगों को जो है वो दें, राइट। इनके अलावा अभी प्रायोरिटी सरकार की और एक तरीके से जितनी भी मेडिकल एजेंसीज हैं या जितने भी हेल्थ वर्कर्स, उनकी एक प्रायोरिटी ये है कि अभी हम अपने देश में नागरिकों में 18 प्लस में वैक्सीनेशन को जो है उसको पेश करें और फुली वैक्सीनेशन को की तरफ जो आगे बढ़ें, जिसको कंप्लीट वैक्सीनेशन जो होता है। इसी तरह की स्टेटमेंट हेल्थ मिनिस्टर साहब ने बोला कि प्रायोरिटी अभी क्या है कि सभी लोगों को 18 साल से ऊपर जितने सब लोगों को फुली वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन करना है और बूस्टर डोज के बारे में साइंटिफिक बेसिस पर डिसीजन लिया जाएगा। बूस्टर डोज की रिक्वायरमेंट देश के अंदर क्यों बढ़ रही है? जैसे जैसे कोविड नाइन्टीन का एक नया वेरिएंट हमें देखने को मिला, ओमिक्रॉन वेरिएंट, जो कि साउथ अफ्रीका और बोत्सवाना इन कंट्री से ओरिजिनेट हुआ, उसके बाद ये माना जा रहा है कि क्या ये साइंटिफिक बेसिस पर होना चाहिए, साइंटिफिक रिकमेंडेशन होना चाहिए। इनके अलावा इंटरनेशनल लेवल पर भी कुछ ऐसे कंट्रीज हैं जिन्होंने स्टार्ट किया, जैसे यूनाइटेड स्टेट ने, जहां पर 65 मिलियन लोग जो है वो अभी भी अनवैक्सीनेटेड है, लेकिन उन्होंने बूस्टर डोज स्टार्ट कर दिया। इसी तरीके से यूरोप की कुछ कंट्रीज जहां पर बूस्टर डोज को लेकर लगातार डिसीजन लिए जा रहे हैं और इवन बूस्टर डोज को अप्रूवल किया जा रहा है, राइट। इनके अलावा अगर हम भारत में बात करें वैक्सीनेशन की इफेक्टिवनेस की डेटा के बारे में देखें तो डेल्टा वेरिएंट जब पीक पे था तो ये माना गया कि कोविशील्ड की जो एफिकेसी है वो प्रोटेक्टिव उसको 85% एक स्टडी हुई है। ये किस स्टडी के बारे में बात है वो क्लियर नहीं है, राइट। इन्होंने एक स्टडी बताई है कि भाई 85% प्रोटेक्टिव है कोविशील्ड और जो कोवैक्सीन है वो आपको 50% तक इफेक्टिव नज़र आएगी सिम्टमेटिक इन्फेक्शन के केसेस के अंदर, राइट। अब ये स्टडी किसने करी है, क्यों करी है, कब करी, इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है, बट एक स्टडी बताती है डेल्टा वेरिएंट जो है कि सेकेंड वेव जो, जो ख़राब लेवल पर आप बोल सकते हैं कि जब देश में भयानक रूप से डेल्टा वेरिएंट जो है वो असर कर रहा था, उन सब के बीच में स्टडी हुई थी और हो सकता है कि वैक्सीनेशन की इफेक्टिवनेस के अंदर भी चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा इफेक्टिवनेस जो है दोनों दोनों वैक्सीन की ओमिक्रॉन के बारे में वो पता नहीं, क्योंकि अभी ओमिक्रॉन आया है उसके बारे में इफेक्टिव कितनी है कितनी नहीं है उसको लेकर अभी स्टडीज़ होगी, उसके बाद ही डिसीजन जो है वो लिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल जो है वो अगर आप देखेंगे दो ऑप्शन हो सकते हैं, या तो आप 60 प्लस या कोमॉर्बिडिटी यानी जिनको कोई डिजीज़ है उनको आप बूस्टर डोज को लेकर अप्रूवल दे सकते हैं। दूसरा ये होगा कि मेक श्योर कि जब आप अप्रूवल दें कि ठीक है आप बूस्टर डोज को आप रेक्टिफाई करें या उसको अप्रूवल करें, उनसे पहले हमें ये भी इंश्योर करना है कि देश की जो पॉपुलेशन है उसको हम फुली वैक्सीनेट करें। अभी भी आपको देश में बड़ा हिस्सा, जैसे 8% हेल्थ वर्कर ये वैक्सीनेटेड नहीं है, अगर आप देखेंगे 60 से ऊपर 30% लोग वैक्सीनेटेड नहीं है, 45 से लेकर 39 के, 59 के बीच में 33% फुली वैक्सीनेटेड नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि बूस्टर डोज को अप्रूवल करें ना करें, उनसे पहले ये इंश्योर करना है कि भाई हम अपने पॉपुलेशन को फुली वैक्सीनेट करें और हमारी एक तरीके से दूसरी कंट्रीज़ को जो वैक्सीनेशन सप्लाई करने की जो एक हमने कमिटमेंट किया है वो भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसको भी हमें फॉलो करना, यानी दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें वैक्सीनेशन के बारे में डिसीजन लेना कि थर्ड डोज को अप्रूवल करें कि नहीं करें, और करें तो किन केसेस के अंदर करें, और क्या हमारे पास प्रॉपर अवेलेबिलिटी है वैक्सीनेशन की, इसको लेकर हमें डिसीजन जो है वो लेना है। इसके बाद राइट हैंड साइड जो एडिटोरियल है वो एक बहुत ही क्लासिकल एडिटोरियल मैं बोलूँगा इसको, one of the finest article के रूप में ये लिखा गया है। और ओमिक्रॉन रिस्पांस के बारे में कि Omicron response is not making sense करके टाइटल दिया गया। चंद्रकांत लाहरिया और एंजेलिक कोइट जी करके जो पर्सनैलिटी, इन्होंने ये आर्टिकल लिखा। एक आर्टिकल डिस्कस करता है कि ओमिक्रॉन को लेकर जो दुनिया भर का रिस्पॉन्स है ये कोई लॉजिकल नहीं लगता, कोई सेंस नहीं बनाता, क्यों नहीं बनाता उसके बारे में ये आर्टिकल जो है वो डिटेल में डिस्कस करता है। The onus is on, is on countries in the global south to show leadership and let rationality and science determine the course. इनका ये कहना कि ग्लोबल साउथ खासकर जो डेवलपिंग कंट्रीज है ये डिसीजन ले अपनी लीडरशिप के एक सॉरी लीडरशिप को शो करिए और रैशनलिटी यानी लॉजिकल बेसिस डिसीजन लीजिए, साइंटिफिक डिटर्मिनेशन डिटर्मिनेशन के बेसिस पर डिसीजन लीजिए। यहाँ पर बात की जा रही है कि नवंबर 2021 के एंड में दुनिया भर में एक नए वेरिएंट के बारे में पता चलता है जिसको B one one five two nine करके डेजिग्नेट किया गया। डब्ल्यू एच ओ ने भी यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न के रूप में नेम किया। ओमिक्रॉन वेरिएंट के बारे में यहाँ पर बातचीत हो रही है। इनके अलावा दो चीज़ें आपको ये पता होगी कि मा फरवरी मार्च 2020 में जब कोविड नाइन्टीन के बारे में लोगों को बिल्कुल नहीं पता था कोविड नाइन्टीन होता क्या है, और उससे लेकर दिसंबर 2021 में यानी लगभग दो सालों में काफ़ी चीज़ें बदली है। लोगों के अंदर अवेयरनेस है, लोगों के अंदर एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है कि कोविड नाइन्टीन होता क्या है, राइट। लेकिन कोविड नाइन्टीन की बूस्टर डोज के बीच में जो एक डिबेट हो रहा है कि क्या बूस्टर डोज को अप्रूवल करें ना करें, ये वेरिएंट देखने को मिला साउथ अफ्रीका और बोत्सवाना के अंदर, इसलिए इसको South Africa and Botswana variant भी बोला जाता है। दोनों के दोनों जो है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की बिल्कुल सदर्न कंट्रीज़ में आप देखेंगे बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका को। अब बात की जा रही है एन इरेशनल रिट्रीट, यानी जो डिसीजन लिए जा रहे हैं वो इरेशनल नज़र आते हैं। दिसंबर 2000, मैंने रिपीट में यहाँ पर फिर से बोला गया है, मार्च 2020 से अब जो 2021 में जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो डिफरेंट इसलिए भी है क्योंकि देखिए दो सालों में नेचुरली बहुत सारे लोग इन्फेक्ट हुए हैं या फिर वैक्सीनेशन का आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन दुनिया की वैक्सीनेशन हो चुकी है, राइट। इस कॉन्टेक्स्ट में क्या है कि अब जो भले ही कितनी भी ट्रांसमिजिबल हो ये वेरिएंट, ये पूरी पॉपुलेशन को इन्फेक्ट नहीं कर सकता, क्योंकि नेचुरली इन्फेक्शन के थ्रू जो एक तरीके से हमारे बॉडी के अंदर एंटीबॉडी बनी है या इम्यून सिस्टम मजबूत हुआ है या उसके खिलाफ फाइट करने की कैपेसिटी बढ़ी है। दूसरा, वैक्सीनेशन से जो है कहीं ना कहीं न केवल इम्यूनिटी डेवलप हुई बल्कि हाइब्रिड इम्यूनिटी मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि नेचुरल इन्फेक्ट भी हुए और वैक्सीनेशन भी हो गया, राइट। करंटली अगर आप देखेंगे आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन दुनिया की उन्होंने एटलीस्ट सिंगल डोज तो रिसीव करी है, यानी फुली वैक्सीनेटेड हो ना हो वो रिसीव हुई है। टेस्टिंग इंक्रीज हुई है, जीनोम सीक्वेंसिंग की कैपेसिटी इंक्रीज हो चुकी है, न्यू ड्रग्स को लेकर अवेलेबिलिटी इंक्रीज हुई है और एविडेंस और इफेक्टिवनेस पर जो है लगातार काम हो रहा है। जब साइंटिफिक डेवलपमेंट हो रहे हैं जो इंश्योर करते हैं, एश्योर करते हैं कि हमें एक बिल्कुल शांत, कंपोज और एविडेंस बेसिस पर डिसीजन लेना चाहिए, उस कॉन्टेक्स्ट में जो ये एक वेरिएंट नज़र आता है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर, बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका में, ऐसा लगता है कि ये जो कंट्री ने एक इमीडिएट बेसिस पर डिसीजन लिया कि भाई कोविड नाइन्टीन को लेकर बिल्कुल रिस्ट्रिक्ट कर देंगे, बैन कर देंगे, कोई नागरिक वहाँ से यहाँ नहीं आएगा, तो क्या ये नज़र नहीं आता कि जिन जिस कंट्री ने साउथ अफ्रीका की मेडिकल डॉक्टर्स ने, रिसर्चर ने, साइंटिस्ट ने आइडेंटिफाई किया एक नए वेरिएंट के केसेज हैं, पूरी दुनिया को बताया, अवेयर किया, उसके बारे में उसको ट्रैवल बैन कर देना, क्या ये पनिशमेंट नज़र नहीं आता? और क्या ये जो डिसीजन लिया जा रहा है ये साइंटिफिक बेसिस है, इसको लेकर एक क्वेश्चन मार्क है। और डेफिनेटली अगर ये डिसीजन लिया जाएगा कि कोई ट्रैवलिंग नहीं होगी, उस कॉन्टेक्स्ट में इसेंशियल कोविड नाइन्टीन लैब को लेकर जो सप्लाईज है वो भी कहीं ना कहीं इसकी वजह से डिस्टर्ब होगी। दुनिया में बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि भले ही साउथ अफ्रीका और बोत्सवाना के इसमें नेम नज़र आता हो, लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि ओमिक्रॉन का पहला जो केस डिटेक्ट किया गया है वो साउथ अफ्रीका में नहीं बल्कि नीदरलैंड के अंदर डिटेक्ट किया गया है। और ये एक्चुअल में मैं इसको सर्च कर रहा था कि ये कंफर्म न्यूज़ है कि नहीं है। बेसिकली एक रिपोर्ट में ये दावा किया गया, अब रिपोर्ट सही है कि गलत है वो तो खैर किसी को नहीं पता, बट ये कंफर्म किया गया एक रिपोर्ट ने कि साउथ अफ्रीका से पहले भी नीदरलैंड के अंदर ये केस जो है रिपोर्ट किया गया था। इसके अलावा एक्सेसिव रिएक्शन एंड वाई जो डिसीजन लिया जाता है कि एक डेफिनेटली ओमिक्रॉन के बारे में ये डिसीज एक तरीके से जो बेसिक अपडेशन है ये है कि बहुत सारे म्यूटेशन के अंदर अपने आप को चेंज कर लेता है, प्रोटीन के अंदर स्पाइक होता है, इसकी ट्रांसमिलिटी, इम्यून एस्केप और सब ऑप्टिमल रिस्पॉन्स जो है ट्रीटमेंट को लेकर डेफिनेटली इसको डेजिग्नेट करते हैं कि वेरिएंट ऑफ कंसर्न है, ये दुनिया के सामने एक प्रॉब्लम है, चैलेंज है। लेकिन यहाँ पर ये बात की जा रही है कि जो रिस्पॉन्स होना चाहिए उसको मेज़र किया जाना चाहिए था, एविडेंस बेस्ड होना चाहिए था, और एक एक्सपीरियंस जो हम लोग अर्न करते हैं, हमने पिछले दो सालों में जो चीज़ें सीखी है उनके बेसिस पर डिसीजन लेना चाहिए था। एक्सेसिव या ऐसा नहीं है कि ये केसेस का नंबर एकदम से 10 करोड़, 100 करोड़, हज़ार करोड़ इतना नंबर केसेस लेकर आएगा, वो पॉसिबल नज़र नहीं आता, क्योंकि रिपीट कर रहे हैं कि नेचुरल इन्फेक्शन हो या कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन से जो इन्फेक्शन की स्पीड है, इन्फेक्शन का जो लेवल है वो आपको कम नज़र आएगा। बट फिर भी एक तरीके से मेजर होने चाहिए, वो साइंटिफिक बेसिस पर होने चाहिए, न कि जल्दबाजी में कोई डिसीजन लिया जाए। इनके अलावा यहाँ पर ये बताया जाता है कई बार हमने जो एक्सपर्ट हम देखते हैं, जैसे सोशल मीडिया पर एक्सपर्ट बन गए कि ये कोविड नाइन्टीन से ये हो जाएगा, टेलीविज़न में बिहेव करेंगे कि जैसे बताया गया कि तीसरी वेव जो है वो बच्चों पर सबसे ज़्यादा असर करेगी। अब इसका असर क्या होता है, आपने देखा होगा कि बहुत सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल में जाने से मना कर देते हैं कि उनको कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन हो जाएगा। बट रियलिटी ये है कि देश और दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा कम प्रभावित जो कैटेगरी है वो बच्चों की ही है। सबसे कम इन्फेक्शन जो है वो बच्चों के अंदर ही देखने को मिला है। और अगर आप इसमें हॉस्पिटलाइजेशन और डेथ रेट को डेटा को एनालिसिस करेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको 18 प्लस अडल्ट में देखने को मिलेगा और उसमें भी सीनियर सिटीजन्स में आपको इस तरह के केसेस ज़्यादा देखने को मिलेंगे एज़ कंपेयर टू चाइल्ड। यानी जैसे जैसे पॉपुलेशन की एज क्राइटेरिया की बात करें वो कम होती जाती है, उसमें इन्फेक्शन के रेट भी या उसमें उसके इम्पैक्ट को भी काफ़ी कम नज़र आता है। तो इस तरह के जो डिबेट टीवी पर, सोशल मीडिया पर होते हैं, ये साइंटिफिक नहीं होते और उसका एक ख़राब असर पड़ता है और अपने आप को चैंपियन समझने लगते हैं। दूसरा, कई चीफ मिनिस्टर एडवाइस करते हैं कि भाई सारी इंटरनेशनल फ्लाइट बैन कर दो। ये जो डिसीजन है ये थोड़ा लगता है कि पॉलिटिकल विजडम पर, हमें साइंटिफिक विजडम पर डिसीजन लेना पड़ेगा कि क्या सही है और क्या गलत है। दूसरा, जैसे जैसे कोविड नाइन्टीन बढ़ रहा है, कोविड नाइन्टीन के बाद एक डिबेट शुरू होती है कि क्या वैक्सीनेशन में हम लोग एक तरीके से बूस्टर डोज को लेकर काम करें, बूस्टर डोज में आ, को लेकर वैक्सीनेशन पर काम करें। उन सब की डिबेट के बीच में हमें ये भी इंश्योर करना है कि वैक्सीनेशन के दौरान क्या हम लोग एक, एक इक्वलिटी को लेकर या वैक्सीन इक्विटी को लेकर काम कर रहे हैं, पूरी दुनिया को सप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, या पूरी दुनिया उसको हासिल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। ये एक इंपॉर्टेंट है। डेफिनेटली पॉपुलेशन के अंदर अवेयरनेस होना चाहिए। जो कोविड नाइन्टीन अप्रोप्रिएट बिहेवियर है, मास्क पहनना या हैंड वॉश करना, वो सारी चीज़ें तो है, लेकिन इन सब के बीच में चाहे वैक्सीनेशन को डेफिनेटली आप मैंडेटरी करिए, टेस्टिंग को मैंडेटरी करिए, बट इन सब के बीच में हमें साइंटिफिक डिसीजन लेना है कि एक ब्लैंकेट बैन नहीं होना चाहिए। अगर आप डब्ल्यू एच ओ के स्टेटमेंट को भी पढ़ेंगे तो डब्ल्यू एच ओ भी ये बोलता है कि डेफिनेटली वैक्सीनेशन को बढ़ाइए, कोविड नाइन्टीन अप्रोप्रिएट बिहेवियर करिए, बट मेक श्योर कि आपका जो डिसीजन हो वो साइंटिफिक एंड अप्रूवल बेसिस हो, ब्लैंकेट बैन मत करिए, इसका ख़राब असर पड़ेगा। दुनिया की इकोनॉमी धीरे धीरे शुरू हुई थी रिकवर करना, और अगर कंप्लीट बैन कर देंगे, ब्लैंकेट बैन कर देंगे तो इसका नुकसान आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, राइट। इन सब के बीच में कई बार क्या होता है कि अगर आप एक्सपर्ट कोई बताता है और उसके कॉन्टेक्स्ट में दूसरा कोई व्यक्ति जो इंटरनेट पर न्यूज़ पढ़ी और उसने बता दिया कि ये सही है, लोग उस पर बिलीव करना लगते हैं। और टीवी में खासकर एक्सपर्ट्स प्रॉपरली अपने आप को जो सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स होते हैं उनको लेकर भी यहाँ पर क्रिटिसिज्म किया गया कि हमें इस तरह की जो चीज़ें उनको प्रमोट नहीं करना चाहिए। पॉलिटिकल लीडर्स को साइंटिफिक विजडम पर डिसीजन लेना चाहिए, पॉलिटिकल विजडम पर नहीं, ये ध्यान रखा गया। और एक ग्लोबल सॉलिडिटी होनी चाहिए कि साउथ अफ्रीका के अंदर ये हुआ है तो उसको लेकर सपोर्ट करिए। हालांकि इंडिया ने ऑफर किया है कि हम साउथ अफ्रीका के साथ खड़े रहेंगे और उनको जो भी रिक्वायरमेंट होगी वैक्सीनेशन को लेकर या मेडिकल इक्विपमेंट को लेकर, we will support South Africa, right. तो इसी कॉन्टेक्स्ट में हमें लीडरशिप शो करनी है और खासकर डेवलपिंग कंट्री ये इंश्योर करे कि हर व्यक्ति तक वैक्सीनेशन की डोजेज पहुंचे। वैक्सीन इक्विटी को लेकर भी डिबेट हो रही है कि जब पूरी दुनिया में इस बात को लेकर डिबेट है कि क्या बूस्टर डोज को लेकर जो काम किया जाए कि नहीं किया जाए, उन सब में आज तक भी, यानी आज 6 दिसंबर 2021 हो चुकी है, आज तक क्या अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की कितने परसेंट पॉपुलेशन वैक्सीनेशन हुई है, इसको लेकर भी डिबेट जो है वो आपको देखने को मिलेगा। ये दो एडिटोरियल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं पर्सनली रिक्वेस्ट करूंगा कि ये आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा पेज नंबर सेवन पे ओपेड में एक आर्टिकल है, आप पढ़ सकते हैं कि एमिराती वुमेन की प्रोग्रेस के बारे में एक स्टडी आप कर सकते हैं, लाइक एक केस स्टडी की तरह। इस तरह के आर्टिकल आप स्टोरी टाइप में पढ़िए और आप उसको जब आपसे पेपर वन के अंदर वुमेंस को लेकर, जेंडर को लेकर, सोसाइटी को लेकर क्वेश्चन पूछा जाए तो एग्जाम्पल को कोट कर सकते हैं कि अमीरात के अंदर इस तरीके से चीज़ें चेंजेस हुई है। देखिए, इसके बाद हम बात करेंगे पेज नंबर एट के ऊपर। पेज नंबर जो पहला पेज था उसके बारे में हमने पढ़ा था कि आर्मी और आर्मी और के पास एक इनपुट आता और उस इनपुट में बेसिकली वो करेक्ट इनपुट नहीं था, जिसकी वजह से कुछ लोगों पर फायरिंग हुई, वहाँ पर उन लोगों की डेथ हुई और उसके बाद पूरा इशू जो है काफ़ी सेंसिटिव और एक तरीके से बोल सकते हैं कि लोगों ने उसका विरोध किया। वहाँ के जो असम राइफल्स के या आप बोल सकते हैं सिक्योरिटी पर्सनल के जो व्हीकल्स हैं उनको अटैक किया गया। यहाँ पर फ्लैग फ्लैग आप देखेंगे, एक फेस्टिवल होता है वहाँ पर काफ़ी पॉपुलर है हॉर्नबिल फेस्टिवल, और यहाँ पर एक ब्लैक फ्लैग होस्ट किया जाता है। ब्लैक फ्लैग कब किया जाता है? कब? जब हम नाराज़ होते हैं किसी से प्रदर्शन करने के लिए, राइट। तो उस कॉन्टेक्स्ट में यूनियन गवर्नमेंट ने क्या किया है कि नागालैंड के अंदर जो इंसर्जेंट ग्रुप है, जो चाहते हैं कि भाई नागालैंड एक अलग से ही कंट्री बननी चाहिए, अलग से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, अलग से हमारा संविधान होना चाहिए, इनकी एक विचारधारा है। उन फ्रैक्शन से बात करी कि भाई ऐसे इशू हुआ है और उसको लेकर एक बोला गया। हालांकि ये फ्रैक्शन जो बोल रहे हैं कि भाई ये जो चीज़ें हुई है इसको किसी भी रूप में एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। डेफिनेटली उनके लिए कि ये आ, क्योंकि नागालैंड में जो फ्रैक्शन जो इन सर इस तरह के जो ग्रुप है जो बोलते हैं सेपरेटिस्ट टाइप में, अलगाववादी टाइप में, जो चाहते हैं कि एक अलग ही नागालैंड बन जाए, अलग ही देश बन जाए, उस तरह की चीज़ें विचारधारा रखने वाले लोग, इनके लिए एक अवसर की तरह हो जाता है। ये इवेंट हुआ, इसको भारत के खिलाफ, कंट्री के खिलाफ भड़काया जाए, स्टेट गवर्नमेंट के खिलाफ जो भड़काया जाए, उनका यूज़ करते हैं इस तरह के लोग। कई सारे फ्रैक्शन हैं वहाँ पर। ये जो एन एस सी एन जो है इसके भी कई सारे फ्रैक्शन हैं, राइट। और इवन नागालैंड के जो गवर्नर रहे हैं आर एन रवि, ये काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव माने जाते थे, हालांकि अब इन्होंने वहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये इमीडिएटली चेन्नई से फिर दिल्ली और दिल्ली से फिर ये बाद में इनको चेंज करना पड़ा क्योंकि काफ़ी आक्रामक माने जाते हैं नागालैंड के ये गवर्नर और काफ़ी ज़्यादा इनके विरुद्ध सेंटिमेंट्स भी थे या जो फ्रैक्शन थे विरोध करते थे। अलग अलग फ्रैक्शन है वहाँ पर, इन फ्रैक्शन के साथ एग्रीमेंट भी साइन हुआ 2015 में कि एक पीस डील जो है वो हो। इनके अलावा यहाँ पर नीचे बात करी गई है कि नागालैंड काफ़ी सेंसिटिव स्टेट है। अगर आप देखेंगे नागालैंड के अंदर अभी भी अफस्पा लागू है, यानी armed forces special power act जो लागू किया गया, और इसका रीज़न ये है कि होम मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग ये एक डिस्टर्ब्ड एरिया है, नागालैंड को डिक्लेयर किया गया है। और 1963 में जब स्टेटहुड बना था, एक राज्य बना था नागालैंड, उससे ठीक पहले 1958 में ही नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के अंदर ये अफस्पा जो लागू किया गया था, यानी बहुत पहले से ही ये लागू और अभी तक भी है। कई लोग विरोध करते कि भाई इसको हटाया जाए, लेकिन ये रीज़न बताया गया कि ये डिस्टर्ब्ड एरिया के अंदर आता है, इसलिए इसको अभी नहीं हटाया जा सकता। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट पर ही। अभी रिसेंट में श्रीलंका के एक सिटीजन थे, उनको एक तरीके से जला दिया गया या एक तरीके से उनकी हत्या कर दी गई। पाकिस्तान की एक जगह है सियालकोट, मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ। पाकिस्तान में इस रीजन के अंदर ये इवेंट हुआ सियालकोट के अंदर, और ये माना जाता है कि पाकिस्तान की अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन को ऑब्जर्व करेंगे, पाकिस्तान में एक प्रोविंस जो है, जो पंजाब प्रांत जिसको बोलते हैं, एक भारत की तरफ है, एक पाकिस्तान की तरफ है। ये वाला एरिया जो काफ़ी रिच माना जाता है पाकिस्तान की, जो अगर आप ज्योग्राफी इकोनॉमी इस पर्सपेक्टिव से देखेंगे, और मोस्टली पॉलिटिशियन पीएम सीएम उनके यहीं से ज़्यादातर बनते हुए आपको नजर आएंगे। इसलिए डेवलप्ड एरिया भी है एज़ कंपेयर टू बाकी सारे। हालांकि कितना डेवलप कितना नहीं, ये जो डेवलपमेंट जो है केवल गाड़ियों से या रोड से नहीं कंसिडर किया जाना चाहिए। सियालकोट में भीड़ ने एक नागरिक की हत्या कर दी गई। उसके बाद श्रीलंका के जो ऑफिसर हैं उन्होंने बोला क्या इन सब चीज़ों का एक लिंक बनता तालिबान के साथ। क्यों इन्होंने ऐसी बात बोली कि क्योंकि जिस तरीके से इस यहाँ पर एक पॉलिटिकल पार्टी है तहरीक लब्बाक लब्बैक पाकिस्तान, ये रेडिकल इस्लामिस्ट ग्रुप है जिसको अभी पाकिस्तान गवर्नमेंट ने बैन वहाँ से हटा दिया था, इनके लीडर को रिलीज़ कर दिया था कि ये टेररिस्ट नहीं है भाई, राइट। इनके अलावा श्रीलंका के जो ऑफिसर ये बोल रहे हैं कि पाकि अफगानिस्तान आने वाले टाइम में मे बी नया सीरिया की तरह नज़र आए। इसके बाद क्योंकि एक इम्पोर्टेंट समिट हो रही है दुबई के, अबू धाबी के अंदर, जिसमें श्रीलंका के प्रेसिडेंट भी है, भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब भी हैं, और अफगानिस्तान को लेकर डिस्कशन किया जा रहा है। और अफगानिस्तान में जो सिचुएशन है उसको लेकर भारत की तरफ से बोला जा रहा है कि डेफिनेटली ये सीरियस कंसर्न है। और इस सीरियस कंसर्न इसलिए भी है क्योंकि अफगानिस्तान में इन कंट्रीज़ को ये लगता है कि अगर ये जिस तरीके से अफगानिस्तान में इस टाइम पे तालिबान रूल कर रहा है, आने वाले टाइम में terrorism, radicalism, instability, narco trafficking, governance, ये सारी चीज़ें आपको आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। ये मेजर कंसर्न है। और एक सिमिलर वॉइसेज है। यहाँ पर आप चाहे भारत के प्राइम मिनिस्टर की बात हो, यूएस के प्रेसिडेंट की बात हो, कि अगर अफगानिस्तान इंस्टेबल होता है और अफगानिस्तान में जिस तरह के इवेंट होते हैं उसके हिसाब से अफगानिस्तान के जो अकाउंट फ्रीज है किए गए हैं उनको इमीडिएटली उनको रिलीज़ करना, उनको खोलना इतना आसान अभी होने वाला नहीं है। ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करने वाली है। एक पर्सनैलिटी को, एक व्यक्ति वहाँ पर काम करने जाता है, उसको जो है धर्म की आड़ में जिसको बोलते हैं ना, रिलीजन के बेसिस पर एक माइनॉरिटी है श्रीलंका से वहाँ पर गया पाकिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान वो कंट्री जो इंडिया को एक तरीके से ज्ञान देती रहती है कि आप माइनॉरिटीज़ की रक्षा नहीं करते, ये नहीं करते, बट श्रीलंका पाकिस्तान में जहाँ पर मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन जो एक ही रिलीजन से बिलोंग करती है, उन सब के बावजूद भी क्या माइनर से माइनॉरिटी, और वो भी एक श्रीलंकन सिटीजन जो कि फॉरेन डिग्नेटरीज उसकी सुरक्षा नहीं कर पाई, ये सीरियस एक कंसर्न है इंटरनेशनल इश्यूज़ के पर्सपेक्टिव से भी। इसके अलावा page number nine is all about politics, politics and politics, leave it. Page number ten पे आ जाइए डायरेक्टली। देखिए पेज नंबर टेन पे भी स्टोरी टाइप में दी गई है, मेजर कोई न्यूज़ नहीं है, स्टोरी टाइप में मैं आपको बता दूं, पढ़ दूं थोड़ी थोड़ी न्यूज़। इसमें बेसिकली बताया गया भारत में सत्रह केसेज हो चुके हैं ओमिक्रॉन केसेज, जिसमें नाइन केसेज जो है जयपुर के अंदर रिपोर्ट किए गए। महाराष्ट्र में सात और केसेज जो है आ चुके हैं। ओमिक्रॉन को लेकर जो है वो बूस्टर डोज को लेकर भाई अब इंक्वायरी होनी शुरू होगी कि हमें बूस्टर डोज चाहिए, हमें सेफ फील नहीं कर रहे, इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इनके अलावा कोविशील्ड वैक्सीनेशन के बीच में जो डोज वन और डोज टू के बीच में जो गैप है एटी फोर डेज़ का, उसको लेकर भी उसके खिलाफ पिटीशन फाइल कर दी कि नहीं इस गैप को कम कर दीजिए ताकि वैक्सीनेशन को इंक्रीज़ किया जा सके, राइट। अब बात करते हैं लास्ट पेज जो है वर्ल्ड अफेयर है, क्योंकि आज मंडे है, बिजनेस सेक्शन पेज नहीं आता, तो इसलिए हम बात करेंगे वर्ल्ड अफेयर के पेज में, राइट। वर्ल्ड अफेयर में अगर आप देखेंगे यूनाइटेड स्टेट ने तालिबान में जितने भी वहाँ के अफ़गानिस्तान में एक्स सिक्योरिटी फोर्सेस के उन लोगों की हत्या को लेकर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है कि भाई आप किस बेसिस पर आप समरी समरी किलिंग कर रहे हैं, यानी ऑफिसर की हत्या कर रहे हैं, उसको लेकर क्रिटिसिज्म किया गया। ह्यूमन राइट्स का सीरियस वॉयलेशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा अफ़गानिस्तान के अंदर। लेकिन राइट हैंड साइड जो है इंडोनेशिया के बारे में बताया गया, इंडोनेशिया के अंदर एक वोल्केनो इरप्शन आपको देखने को मिला है। वोल्केनो इरप्शन की अगर हम बात करते हैं वो फोर्टीन लोग वहाँ पर आ, उनकी डेथ हुई और डैमेज जो है इलेवन सॉरी इलेवन विलेजेस जो है डैमेज देखने को मिला। इस वोल्केनो का नाम जो है वो है आ, एक तरीके इसका नाम है माउंट सेमेरू करके, और ये इंडोनेशिया का एक मेजर जो आइलैंड है जावा, वहाँ पर देखने को मिलता है। मैं आपको ज्योग्राफिकली इसके बारे में बता दूँ, ये इंडोनेशिया की ज्योग्राफिकल लोकेशन, अलग-अलग यहाँ पर आपको आइलैंड देखने को मिलेंगे। एक बार UPSC ने पूछा भी था कि भारत की जो बाउंड्री है, जैसे अंडमान और निकोबार आइलैंड में, यहाँ पर आप बिल्कुल इंदिरा पॉइंट पे चले जाइए, इसके साथ ये कौन सा आइलैंड है, यानी देखो मैंने एक बार सवाल ही पूछा था, वैसे तो बहुत सारे आइलैंड हैं इंडोनेशिया के अंदर, लेकिन मेजर आइलैंड कौन सा, जैसे जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, इस तरीके से आपको आइलैंड देखने को मिलेंगे। इनमें मेजर आइलैंड कौन सा है, जो ये वाला जो हिस्सा है और ये हमारे इंदिरा पॉइंट से जो है वो बाउंड्री को शेयर करेगा, राइट। ये आपको नीचे कमेंट भी करना है, मैं आप लोगों से क्वेश्चन फिर से पूछ रहा हूँ थर्ड नंबर पे, ये आपको नीचे कमेंट करना है कि आप बताइए कि इन ये जो आइलैंड है इंडोनेशिया का, इसका क्या नाम है, राइट। इसके अलावा यहाँ पर मलक्का स्ट्रेट जो कि यहाँ पर देखिए इंडोनेशिया, मले-, मलेशिया, सिंगापुर इनके बीच में होते हुए साउथ चाइना सी में जाएगी, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इस वोल्केनो का एक बार नाम ज़रूर आप ध्यान रखना, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिल सकता है। ईरान ने एलिगेशन लगाया कि भाई यूनाइटेड स्टेट रिलक्टेंस नहीं करता, इच्छुक नहीं है कि एक तरीके से कोई पैक्ट हो जाए ईरान और पी फाइव कंट्रीज़ के बीच में, और इसी वजह से इस पैक्ट में जो है वो कहीं ना कहीं नुकसान हुआ था। आपको याद होगा ईरान और जो permanent five member plus Germany, उनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था, न्यूक्लियर पैक्ट जिसको बोलते हैं, राइट। इसमें बेसिकली ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को और उसमें एनरिचमेंट को लेकर एक लिमिट रखेगा। दूसरा यूएस और दूसरी कंट्री जो है सैंक्शन हटाएंगी, लेकिन इस पैक्ट से यूएस विड्रॉ कर लिया यूएस ने, और फिर से अब इसके बारे में ऐड होने के बारे में डिबेट जो है वो चलता हुआ आपको नजर आएगा। इसके अलावा मैंने माली के बारे में जो क्वेश्चन पूछा था, बेसिकली कल भी न्यूज़ में आया था। माली अफ्रीकन कंट्री है और अगर आप देखिए वेस्टर्न अफ्रीकन कंट्रीज़ में से एक, बिल्कुल आप इसको वेस्टर्न वेस्टर्न अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर आप देखेंगे, माली में वहाँ पर जो यूनाइटेड नेशन के कैंप्स है वहाँ पर ब्लास्ट देखने को मिला। इस कॉन्टेक्स्ट में ये न्यूज़ में है। तो आने वाले टाइम में आप ज़रूर ज्योग्राफिकली इसको ऑब्जर्व करिए, माली की ज्योग्राफिकल लोकेशन, उसकी कैपिटल सिटी, नेबरिंग कंट्री, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो आज के The Hindu newspaper analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।